हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट वेलकम है। फ्रेंड्स, आज मैं आमरस और पूरी की रेसिपी लेके आई हूँ, जो गर्मी में बहुत लोगों का फेवरेट होता है। बहुत लोगों के घरों में गर्मियों में ये बनाई जाती है। गर्मियों की ख़ास डिश है, ये गुजरात का फेमस डिश है। तो फ्रेंड्स, जिसके लिए मैं कुछ mango ले ली हूँ, अच्छे से धुल ली हूँ। अब इसको मैं इसके सारे पल्प को निकाल लूँगी। आपको जैसे आसानी लगे वैसे निकालिए। मैं हाफ़ हाफ़ करके स्पून की सहायता से सब निकाल लूँगी। तो इधर मैं सारे पल्प को निकाल ली हूँ, देख सकते हैं आप। पहले तो ट्रेडिशनली इसे हाथों से ही मैश किया जाता है, लेकिन अब तो सभी कोई ग्राइंडर जार में ही कर रहा है, तो मैं भी ग्राइंडर जार में ही इसे ग्राइंड करूँगी। और इसमें मैं डालूँगी टू टेबल स्पून suger. आप कितना मीठा mango है उस हिसाब से आप suger डालिए, आपको जितना suger खाना हो उस हिसाब से डालिए। और इसमें मैं डालूँगी दूध के ऊपर जमी हुई जो malai होती है ना, वो मैं डाल दी हूँ। ये हाफ़ कप malai इसमें गई है, दूध के साथ ही है, ज़रा सा दूध भी है इसमें। अब इसको मैं ग्राइंड कर लूँगी। और दूसरी तरफ चलिए हम आटा लगा लेते हैं। तो ये दो कप भर के आटा जो रेगुलर यूज में हम लोग आटा गेहूँ का खाते हैं ना, वो है। और उसमें है वन फोर्थ कप से थोड़ा कम suji और अजवाइन है और नमक। और इसमें डालेंगे थोड़ा सा oil और एक सख्त आटा लगा के इसको रेडी करेंगे। तो इधर एक सख्त आटा आटा लग गया है, देख सकते हैं आप। इसको मैं रखूँगी पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट पे। और हमारा इधर आमरस भी है, ठंडा हो गया है, देख सकते हैं आप। मैं इसे ग्राइंड करके और ठंडा करने के लिए फ्रिज में रख दी थी। अगर आपको पसंद है तो आप इसमें इलायची पाउडर भी डालिए। तो अब हम चलिए, पंद्रह मिनट हो गए थे तो मैं सोची पूरियों को भी बना लूँ। तो इधर मैं पूरी भी बना रही हूँ फटाफट से, ठंडे ठंडे आमरस आमरस के साथ गरम गरम पूरियाँ बहुत ही टेस्टी लगती हैं फ्रेंड्स। अब सारी पूरियाँ बन के रेडी हो गई, अब मैं सर्व कर देती हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं सर्व कर दी हूँ ठंडी ठंडी आमरस और पूरियों के साथ, बहुत ही टेस्टी लगती है। इसमें आप ऊपर से चाहें तो केसर के धागे भी डाल सकते हैं और इलायची पाउडर अगर आपको पसंद हो उसका फ्लेवर तो ज़रूर डालिएगा इसमें। ये बड़े और बच्चे दोनों को बहुत पसंद आता है ये। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी एक छोटी सी रेसिपी ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं कीजिए।